जय हिंद, मैं हूँ ओम प्रकाश मिश्रा, आप देख रहे हैं न्यूज़ फर्स्ट। न्यूज़ फर्स्ट में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, हम हर हफ्ते आपको एक ऐसी शख्सियत से रूबरू कराते हैं जो अपने आप में एक माहिर है, अपने क्षेत्र में उनका नाम हो। इसी सिलसिले में आज हम आपको रूबरू कराते हैं युवा तेज तर्रार और मुंबई के जाने माने अधिवक्ता श्री कमलेश यादव जी से, जो कि उत्तर मुंबई में उत्तर भारतीय सेल के शिवसेना में प्रमुख हैं, जिसकी आज महाराष्ट्र में सरकार है। जी हां, महाराष्ट्र में सरकार चला रही शिवसेना के ऊपर हम खुल करके इनके विचारों को जानेंगे। आज इनसे हम चर्चा करेंगे। कमलेश जी, आपका स्वागत है न्यूज़ फर्स्ट में।
जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी को सप्रेम जय महाराष्ट्र।
कमलेश जी, सबसे पहले शिवसेना की जो सरकार यहां पर महाराष्ट्र में कार्य कर रही है, उसके ऊपर आपकी सरकार है इसलिए नहीं, जनता के नजरिए से आप क्या जानते हैं?
देखिए, हमारी सरकार जब आई और तुरंत ही ये पेंडेमिक का टाइम आ गया। पेंडेमिक का टाइम आ गया तो अन्य कामों के साथ साथ ये पेंडेमिक से जो लड़ाई है, लड़ने का काम अब हमारी सरकार ने किया। और ये जो खास करके बम्बई शहर है, ये कॉस्मोपॉलिटन शहर है, यहाँ पे 10 बाई 10 के खोली में 10 लोग रहते हैं, कॉमन बाथरूम रहता है, कॉमन टॉयलेट रहता है। ये होने के बावजूद भी हमने बहुत ही तीव्र गति से हमने टेस्टिंग किया और जो जो है कि जो मरीज़ हैं, हमने एक अभी कार्यक्रम हमारे सरकार ने शुरू किया है कि माझा कुटुंब माझी जवाबदारी। तो माझा कुटुंब माझी जवाबदारी में ऐसा है कि हम खुद का ख्याल रखें और अपने परिवार का ख्याल रखें। बहुत बार क्या होता है कि लोग जब मिलते जुलते हैं दोस्तों से तो मास्क नहीं लगाते, उनको लगता है कि ये हमारे ही लोग हैं, या कहीं काम पे गए तो वो उनको लगता है वो हमारे ही लोग हैं। तो ये जो मुहिम और डोर टू डोर हमने टेस्टिंग का कार्यक्रम लिया, प्रिलिमिनरी टेस्ट, उसमें जो है ऑक्सीजन लेवल टेस्टिंग और उनका फीवर, फिर उसके बाद सब्सिक्वेंट अगर कोई सस्पेक्ट आता है तो उसको प्रॉपर इलाज दिलाना। बीच में क्या हो रहा था कि थोड़ा सा शब्दों का घालमेल हो रहा था, उस पर भी हमने ध्यान दिया। लोग बोलते थे वहाँ से एक मिला, वहाँ से एक उठा लिया, वहाँ पे एक पकड़ा गया, तो थोड़ा सा भय का वातावरण ये शब्दों के इस्तेमाल से था। हमने इसको भी कॉम्बैट किया कि भाई वो मरीज है, कोई आरोपी नहीं है। तो हमने एक सामाजिक वातावरण तैयार किया, लोग आगे आए, लोगों का टेस्टिंग बहुत रैपिड तरीके से चालू है, लोगों का इलाज बहुत रैपिड तरीके से चालू है।
जी कमलेश जी, आपने जित
और एक बात कि जो रिकवरी रेट है वो महाराष्ट्र में सबसे हाईएस्ट है।
डेथ रेट सबसे कम है। तो ये विषय जो पेंडेमिक का है, बाकी किसानों का विषय है, उस पर भी हमने जो बीज देने का जो काम किया किसानों को, वो सारे कार्य जो है सरकार अपने लेवल पे कर रही है लगातार।
कमलेश जी, जो आपने बताया कि जो महामारी वाला समय था या फिर आपने किसानों के ऊपर चर्चा की, एक जो बहुत कंट्रीब्यूशन वाला मामला आज मुंबई में चल रहा है, जांच का विषय चल रहा है, एनसीबी भी उसके अंदर कूद चुकी है, केंद्र सरकार ने सीबीआई मामला सीबीआई को मामला दे दिया है, इसके ऊपर आपकी क्या प्रतिक्रिया?
देखिए, ये प्योर पॉलिटिकल केस है। ये इस बात से जाहिर हो जाता है कि भारतीय जनता पार्टी के लोग अगर वो सत्ता से बाहर है तो वो कितना बौखला जाते हैं। टाइम्स का जो सर्वे आया है उसके अंदर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री को नंबर वन मुख्यमंत्री का उन्होंने खिताब दिया है, followed by Arvind Kejriwal from Delhi. तो इसके अंदर नंबर एक, नंबर दो पे जो है गैर भाजपाई सरकार है। तो ये भाजपा की बौखलाहट है। देखिए, आज लोग सुशांत सिंह राजपूत के आत्महत्या या हत्या तथाकथित, उसके पीछे जो एक पर्टिकुलर चैनल है जो अन्य चैनलों को देशद्रोही चैनल कहता है या चाय बिस्कुट वाला चैनल कहता है, तो मेरा सवाल वो चैनल से यह है कि प्रधानमंत्री भी तो चाय वाले हैं, तो उनके बारे में भी उनका यही राय है क्या? अगर कोई इंडिपेंडेंट अपना मत रखता है तो उसके बारे में भी आपका वही मत है क्या? तो ये एक एग्जाम्पल देके मैं अब बताता हूँ कि पहले ज़माने में जो चोर होते थे तो चोरी करने के लिए पशुधन चुराते थे, किसानों का पशुधन जो है वो चोरी कर ले जाते थे। तो किसान लोग गाय के गले में घंटा बांधते थे, तो दो चोर क्या करते थे, घंटा छोड़ के एक दिशा में भागते थे और दो चोर गाय को लेके दूसरी दिशा में भागते थे। ऐसे सूरत हाल में जब घंटा बजता था दूसरी दिशा में, किसान को ऐसा लगता था कि मेरी गाय उस दिशा में चोर लेके जा रहा है, और वो किसान घंटे की दिशा में भागते थे और गाय हो जाती थी चोरी, गाय दूसरी दिशा में चोर लेके रफू चक्कर हो जाता है। तो हो यही रहा है, सुशांत सिंह राजपूत की हत्या का मामला या जो है आत्महत्या का मामला, ये जो सस्पेक्ट केस है, रिया चक्रवर्ती का जो ड्रग का मामला, ये आज के माहौल में वो गाय के घंटे की तरह है। ये एक पर्टिकुलर चैनल जो है वो गाय का घंटा लेके एक दिशा में भाग रहा है। रियल गाय चोरी हो गई, वो अलग दिशा में चली गई। लोगों को भ्रमित करने का जो विषय है ये पर्टिकुलर चैनल और सरकार, भाजपा ही सरकार चला रहे हैं।
चलिए मान लीजिए, इसको मान भी लीजिए।
मैं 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 कंक्लूड करता हूँ सर।
तो रियल विषय जो है, आज रियल विषय जो किसानों का है, किसानों के आत्महत्या का विषय है। क्या किसानों के आत्महत्या का विषय टीवी चैनल को नहीं उठाना चाहिए? क्या बेरोजगारी का विषय टीवी चैनल को नहीं उठाना चाहिए? क्या जो जीडीपी घटती जा रही है, लॉकडाउन जो अनप्लान्ड तरीके से किया गया, लॉकडाउन जो फेल्ड हो गया, ये विषय पे ध्यान देना चाहिए। ये विषय ध्यान भटकाने के लिए ये भाजपा का जो लोग है वो गैर जिम्मेदाराना तरीके से सुशांत सिंह राजपूत को न्याय मिलना चाहिए, ड्रग्स के केसेस भी एक्सपोज होने चाहिए और ड्रग्स के केसेस सभी फील्ड में एक्सपोज होने चाहिए। हमारा जो समाज जो है ड्रग्स मुक्त होना चाहिए। और ये जो ड्रग्स का कारोबार है ये आज का नहीं है, पुराना है, ये होना ही चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन इसके साथ साथ बेरोजगारी का मामला, किसानों का मामला, घटती जीडीपी का मामला, अर्थव्यवस्था का बेहाली का मामला, ये मामला एकदम प्रथम है।
चलिए, मैं आपकी बात को मान भी लेता हूं कि इस समय बेरोजगारी का मसला, किसानों का आत्महत्या का मसला, यदि बड़े-बड़े मसले जो है महाराष्ट्र सरकार के पास में सुधारने के लिए और उसको दुरुस्त करने के लिए हैं, तो मुझे एक बात बताइए कि क्या जरूरत थी बीएमसी को कि कंगना रनावत के घर पे जाकर के जेसीबी चलाने की? बहुत से मुद्दे हैं सरकार के पास में, जाकर के पहले किसी के घर और ऑफिस को ही तोड़ने की क्या जरूरत थी?
देखिए, ये कंगना जो है ये भी भारतीय जनता पार्टी की प्रायोजित कार्यक्रम का एक हिस्सा है, ठीक है। और ये कोई आज का ये मामला नहीं है। कंगना का केस यहाँ पे सिटी सिविल में भी अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन का पेंडिंग है। अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन का उसको नोटिस दिया हुआ है, उसने उसको चैलेंज किया हुआ है। फिर उसके बाद सब्सिक्वेंट अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन लगातार चल रहा है उसका, ठीक है। और 354 ए लोग बोलते हैं सात दिन का नोटिस देना चाहिए, पंद्रह दिन का नोटिस देना चाहिए। उनको 354 ए ऑफ एमएमसी एक्ट का नॉलेज ही नहीं है। 354 ए एक्ट आपको 24 घंटे का नोटिस देता है। You should either stop the work and produce the document whether, मैं क्षमा चाहता हूँ, मैं हिंदी में बोलता हूँ, 354 ए में आपको 24 घंटे के नोटिस का ही उसमें प्राविधान है। जो आपका काम चल रहा है तो आपको 24 घंटे की नोटिस दी जाएगी। फिर आप उसके अंदर आप अपने डॉक्यूमेंट, आप दस्तावेज प्रोड्यूस कीजिए ना। आप बोलते हैं कि मैं बाहर हूँ, बाहर हो तो आपका काम चल रहा है, आपकी बहन यहाँ पे है, दस्तावेज आप प्रोड्यूस कर सकते हो। दस्तावेज, अब ये कंगना को प्रूव करना है कि उसका जो कंस्ट्रक्शन है वो ऑथराइज है। अगर आप दस्तावेज भी नहीं दे पाते हो तो ये तो जाहिर सी बात है उसको अनऑथराइज माना जाएगा।
कंगना ने तो दो करोड़ का चैलेंज भी किया है, मांगा भी है बीएमसी से।
मैं कंगना के ऊपर मैं सरकार से एक गुजारिश करने वाला हूँ, कंगना के ऊपर डिफेमेशन का भी केस एक फाइल होना चाहिए, ठीक है। बीएमसी कोई बाबर की सेना नहीं है।
कोई औरंगज़ेब की सेना नहीं है। बीएमसी हमारे सरकार का हिस्सा है, एक डेमोक्रेटिक प्रजातंत्र का हिस्सा है। तो ये जो बीएमसी को उन्होंने बाबर की सेना कही या औरंगज़ेब की सेना कही, ये डिफेमेटरी वर्क है। दो करोड़ का कंपनसेशन मांगा है, वो कंगना को आना चाहिए ना कि ये मेरा जो वर्क है वो ऑथराइज है। अगर उसका वर्क ऑथराइज है और बीएमसी ने गलत तरीके से तोड़ा है तो उसको न्यायालय तय करेगी। अगर उसका काम जो है अनऑथराइज है तो उसको टूटना ही चाहिए। देखिए, एक एग्जाम्पल देखे मैं, एक बहुत लोग बोलते हैं कि बम्बई शहर में बहुत सारे अनऑथराइज हैं, है डेफिनेटली हैं, ठीक है। बहुत लोग बोलते हैं इतनी तत्परता से बीएमसी दूसरे अनऑथराइज वर्क पे काम नहीं करती है। मैं ये भी मानता हूँ बीएमसी इतनी तत्परता से दूसरे अनऑथराइज वर्क पे काम नहीं करती है। लेकिन एक चोर, एक विदाउट टिकट ट्रेवलर वो पकड़ा जाता है, टीसी उसको पकड़ लेता है, तो वो टीसी से झगड़ पड़ता है, बोलता है कि बहुत सारे विदाउट टिकट ट्रैवलर हैं, बहुत सारे विदाउट टिकट ट्रैवलर हैं, हो सकते हैं, लेकिन आज आप भी विदाउट टिकट ट्रैवलर हैं, आप ट्रैप में आ गए, आप पकड़े गए, आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी, ठीक है। जो अन्य विदाउट टिकट ट्रैवलर है वो भी पकड़े जाएँगे, उनकी किस्मत अच्छी थी, सटक गए, नहीं मिले।
जी, जैसा कि आपने बताया, आपने कानूनी पहलू उसका बताया, आज शिवसेना को क्या संजय राउत समय समय पर परेशानी में डाल देते हैं? आपके क्या विचार हैं?
देखिए, हम प्रभु श्री राम जी के भक्त हैं, ठीक है। राम जी का रोल एक होता है, लक्ष्मण जी का रोल एक होता है। सुफनका जब आई राम जी के पास तो राम जी ने उनको एंटरटेन नहीं किया, उन्होंने लक्ष्मण जी के पास भेज दिया और लक्ष्मण जी ने सुफनका का नाक काट लिया। तो रोल सबका अपना अपना है, सब लोग अपने अपने किरदार में है। राउत जी सुफनका का नाक काटने का काम कर रहे हैं, वो भी एक काम है, काटना ही पड़ेगा नाक।
चलिए, एक राजनीतिक सवाल आपसे अंत में, हाँ बताइए
और लोग ये भी कहते हैं कि कंगना रनौत औरत है, औरत होने के कारण उसका रिस्पेक्ट होना चाहिए, औरत होने के कारण प्रति औरत का, प्रत्येक औरत का रिस्पेक्ट होना चाहिए। लेकिन सुफनका के साथ क्या होना चाहिए? उसकी नाक मेरे हिसाब से कटनी ही चाहिए।
आप। जैसा कि आपने पूरी तरह से कानूनी वैधता के साथ में आपने जानकारी दी, मैं आपसे एक राजनीतिक अंतिम सवाल पूछूँगा कि मुझे यह बताइए, ठीक है आप कई वर्षों से भाजपा के साथ में सहयोगी रहे, आज मौका मिला आपको, आज मुख्यमंत्री आपका बना, दो गैर सहायक आपने अपने साथ में सत्ता पक्ष में रखे, क्या आगे चल करके ऐसा मौका मिलता है तो क्या आपके मुख्यमंत्री जो है वो पुनः भाजपा के साथ में हाथ मिला लेंगे?
देखिए, ऐसा एक अंग्रेजी में कहावत है कि in politics there is no permanent enmity. Politics में परमानेंट दुश्मनी कुछ नहीं होती है, परमानेंट अपॉर्चुनिटी होती है और ये कटु सत्य है। अगर मैं राजनीति में सक्रिय हूँ और मैं कहूँ मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता, तो ये मैं कह देता हूँ कि ये झूठ के सिवा और कुछ नहीं है। अगर मैं एक सत्ता, मेरा एक पक्ष है और मैं कहूँ कि मैं सत्ता नहीं बनाना चाहता, सरकार नहीं बनाना चाहता, तो ये झूठ के सिवा और कुछ नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ने भी समय समय पे अपना जो अपॉर्चुनिटीज़ एक्सप्लोर की, समय आया पीडीपी के साथ जो है कि मांडी को मांडी लगा के बैठ गए वो। पीडीपी जो है एक जो देशद्रोह पार्टी है, एक लोग जानते हैं कि पीडीपी समय समय पे हिंदुस्तान के खिलाफ वो बोलते रही है। और यहाँ पे जो कांग्रेस है और राष्ट्रवादी कांग्रेस है, उनका इमेज ऐसा नहीं है, उनका इमेज राष्ट्रवादी है। हमने जो सरकार बनाई है वो राष्ट्रवादी दलों के साथ बनाई है, हमने पीडीपी जैसे पार्टी के साथ हमने सरकार नहीं बनाई है। और जहाँ तक बात है ये पॉलिटिकल, उसका भविष्य किसने देखा है, भविष्य किसी ने नहीं देखा है। भविष्य हमारा ध्येय यह है, हम राजनीतिक दल हैं, हमारा ध्येय यह है कि हम सत्ता में आए, हमारे जो प्रोग्राम्स हैं उसको हम इम्प्लीमेंट करें। हमारा ध्येय एंड ऑफ द गोल यही है कि जो हमारे प्रोग्राम्स हैं वो इम्प्लीमेंट होने चाहिए। जो जनता को हमने प्रॉमिस किया वो कैसे हम उसको इम्प्लीमेंट कर पाए, वो हमारा ध्येय वही रहेगा। और हमारी कोशिश यही रहेगी कि हम उस चीज़ों को इम्प्लीमेंट करें, जो हमारा मैनिफेस्टो है वो इम्प्लीमेंट हो।
जैसा कि आपने सुना कि आप बता रहे थे कि किस तरह से शिवसेना की हमेशा से रा, राजनीति जो उन्होंने की है वो देशभक्ति वाली राजनीति की है। आ, मैं अब राजनीति से अलग होकर के आपसे जरा एक प्रश्न पूछूँगा कि आप सामाजिक विकास मंच करके आप संस्था चलाते हैं, आप उसके संस्थापक अध्यक्ष हैं, तो अभी तक आप जो कार्य कर रहे हैं तो किस तरह से राजनीति और समाज नीति कहिए कि सेवा नीति वाले कार्यों को तो दोनों को आप साथ में लेकर के चलते हैं?
देखिए, हम तो माननीय श्री बाला साहेब जी के भक्त हैं, ठीक है, हम उनके विचारों की उत्पत्ति है, हम उनके विचार से चलते हैं। बाला साहेब जी ने स्वयं कहा कि 80 टक्का समाजकारण, 20 टक्का राजकारण। 20 टक्का राजकारण करना भी मजबूरी होती है जब ऐसे ऐसे लोग, आप देख रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लोग कैसे कैसे आक्षेप और आरोप लगा रहे हैं बिन बुनियाद के, तो ये 20 टका राजकारण करना ही पड़ता है उनको काउंटर करने के लिए। एक्चुअली ये जो है समाजकारण ही है और समाज विकास मंच एक दूसरा प्लेटफॉर्म है जिस तरह से हम लोगों से कनेक्ट होते हैं, लोगों से जुड़ते हैं, उनके जो अस्पतालों का विषय हो गया, उनके जो आ, स्कूल में एडमिशन्स का विषय हो गया, अन्य सामाजिक जो समस्याएँ हैं, ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हम सभी लोगों का, कोई भी आए, हम सभी लोगों का उसमें उनका जो मदद हो सके वो मदद हम करते हैं।
जैसा कि आपने सुना, सामाजिक विकास मंच जो कि मुंबई की जानी मानी संस्था है, एनजीओ है, और उसके जो राष्ट्रीय और संस्थापक अध्यक्ष हैं एडवोकेट कमलेश यादव जी ने अपनी बेबाकी से राय आज हमारे सामने रखी। उम्मीद करता हूं कि आपने पूरे गौर से उनको सुना होगा और उनके जो नजरिए हैं, जो उनके विचार हैं, उसे आप सहमत भी होंगे। कैमरा पर्सन विनोद राजपूत के साथ ओम प्रकाश मिश्र, Newsfirst मुंबई।